दोस्तों, इन्फोसिस इस वक्त में काम कर रहा है एक ऐसे आर्किटेक्चर पे जिससे कि रिन्यूएबल एनर्जी का सोर्स जनरेट किया जा सकता है अपने ही घर से। ये हर घर को एक इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइडर बनाना चाहते हैं, ऐसा इनका विजन है। ये कह रहे हैं कि भाई हम घर की छतों पे सोलर पैनल लगाया करेंगे, मतलब फ्यूचर इस तरीके का होगा कि हर घर की छत पे सोलर पैनल होगा और वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी जिसको वो सेल भी कर सकते हैं और जो भी बिजली विभाग होगा वो उसको बाय कर लेगा। फिलहाल के लिए क्या होता है कि आपने अगर सोलर पैनल लगा भी रखा है और आपकी इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा जनरेट हो रही है तो आप ट्रेड कर देते हो उसको, मतलब आप बिजली विभाग को दे देते हो कि भैया इतनी यूनिट मैंने बिजली विभाग को दे दी तो उनसे जब मैं इतनी यूनिट लूँगा तो उसका मुझे कोई भी चार्ज नहीं देना। तो एक तरीके से इस ट्रेड के अंदर आपको कोई भी पैसा चार्ज नहीं करना पड़ता, वो एक तरीके से जमा होती चली जाती है आपकी यूनिट की। भैया एक हज़ार यूनिट मैंने बिजली विभाग को दे दी तो उसमें से अगर पाँच सौ भी मैंने खर्च कर दी तो मुझे कुछ नहीं देना है, पाँच सौ अभी भी यूनिट मेरे पास पड़ी है। तो इस तरीके से होता है। लेकिन जो विजन ये सोच रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि हर घर बिजली बेच पाएगा आगे के वक्त में। दोस्तों, अमेजॉन ने the great Indian festival sale की डेट अभी तक रिवील नहीं करी है, हालांकि उसने भी हाइप उठा रखी है कमिंग सून कह के। लेकिन फ्लिपकार्ट ने दिखाया है कि हमने आईफोन के प्राइजेस किस तरीके से रखे हुए हैं, हालांकि वो हिडन ही हो रखे हैं, जो कि वो तेईस तारीख को रिवील कर देगा कि भैया आईफोन 15 सीरीज़ के रेट कुछ इस तरीके के हो सकते हैं। हालांकि फिल इन the blank के कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन एंड में नाइन दिख रहा है बस फिलहाल के लिए। एप्पल ने ही खुद से अस्सी हज़ार का फ़ोन सत्तर हज़ार का कर दिया, जिसका exact price sixty nine thousand nine hundred rupees है। लेकिन ऐसा तो हो नहीं सकता कि जो लास्ट का नाइन दिख रहा है तो फ्लिपकार्ट यूँ कह दे कि भैया sixty nine thousand nine hundred and ninety nine rupees, तो वो भी कम करेगा इसको, और मे बी शायद वो इसको साठ हज़ार रुपये पे ले आए, या फिर ये भी हो सकता है पचास हज़ार रुपये पे ले आए। तो अभी एग्जैक्टली पता नहीं है, क्योंकि पहले दिन ही अगर आपको मोटा डिस्काउंट मिलता है तो पहले दिन ही बाय करना है, वेट नहीं करना है कि अगले दिन बाय कर लूँगा। नहीं, अगले दिन प्राइस बढ़ जाता है, आपको भी मालूम है पाँच हज़ार रुपये बढ़ जाता है या दो हज़ार रुपये बढ़ जाता है, कुछ भी है, लेकिन बढ़ता है धीरे धीरे, जैसे जैसे डेट आगे बढ़ती रहती है तो वो प्राइस बढ़ता चला जाता है, चाहे अमेज़ॉन के ऊपर हो चाहे फ्लिपकार्ट के ऊपर हो। तो जहाँ भी आपको मौका मिलता है वहीं से परचेज़ कर लेना अगर आपको लग रहा है कि बढ़िया डील मिल रही है। लेकिन यहाँ पर ये डिपेंड मत रहना कि भाई मैं अमेज़ॉन से ख़रीदूंगा, मैं फ्लिपकार्ट से ख़रीदूंगा, भाई जहाँ पे सस्ता मिलेगा वहाँ से ख़रीद लेना। हालांकि अभी अमेज़ॉन की डेट का पता नहीं लगा है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यही हो सकता है कि दोनों की डेट आपस में ही क्लैश करेंगी। ऐसा तो कभी आज तक देखा नहीं कि अमेज़ॉन बाद में कर रहा है, वो पहले कर रहा है, दोनों ऑलमोस्ट सेम डेट पे ही करते हैं। लेकिन शायद हो सकता है अमेज़ॉन एक दिन बाद में कर दे या एक दिन पहले कर दे, कुछ भी हो सकता है। दोस्तों, आपको शायद मालूम होगा चाइना का एक सीक्रेट स्पेसक्राफ्ट भी है जो कि अर्थ को न जाने कितने दिनों से ऑर्बिट कर रहा था। अब वो सीक्रेटली वापस भी आ चुका है, जिसकी खबर कानों कान किसी को हुई नहीं, क्योंकि इसकी लैंडिंग के ऑलमोस्ट नौ दिनों के बाद में हमें पता लग रहा है कि ये पाँच सितंबर को चाइना के अंदर लैंड हुआ है। तो भैया चाइना ने अब ऑलमोस्ट नासा की बराबरी कर ली है कि एक रीयूजेबल स्पेसक्राफ्ट तक की टेक्नोलॉजी उनके पास है, जिसको वो स्पेस में भेज देता है ऑर्बिट करने के लिए न जाने कितने दिनों के लिए। दोस्तों, मायामी का एक होम ओनर हक्का बक्का रह गया जब उसे पता चला कि उसका मेंशन jeff Bezos, जो कि दुनिया के सेकंड रिचेस्ट पर्सन है, उनको बेच दिया गया। तो उसने रियल एस्टेट कंपनी को ही सू कर दिया क्योंकि उन्होंने वो मकान बहुत सस्ते में बेच दिया। सिर्फ 28 मिलियन यूएस डॉलर में उन्होंने 2014 के वक्त में बेच दिया। और इसके बाद में इसको आगे जाके jeff Bezos को बेचा गया, जो कि उन्होंने खरीद लिया 80 मिलियन यूएस डॉलर के अंदर। और जैसे ही इनको मालूम चला कि भाई मैं इतने ज़्यादा नुकसान में चला गया कि मेरी प्रॉपर्टी किसी को तीन गुना दाम पे बेच दी और मुझसे इतने रुपए में खरीद ली, जिसके बाद में इन्होंने उस कंपनी को सू कर दिया कि भाई तुमने दुनिया के रिचेस्ट पर्सन को बेची है मेरी ज़मीन, लेकिन मुझे नहीं बताया। अगर तुम मुझे बताते तो शायद मैं उसका रेट 80 मिलियन नहीं बल्कि 60-70 मिलियन यूएस डॉलर रखता, जिसमें से शायद 10 परसेंट तुम अपना कमीशन रख लेते 8 मिलियन यूएस डॉलर का, या फिर 10 मिलियन यूएस डॉलर ही रख लेते। चलो एटलीस्ट डिस्क्लोज करना था मेरे को कि आप सेकंड रिचेस्ट पर्सन को ये मकान बेच रहे हो, जो कि नहीं किया गया, जिसकी वजह से इसने सू कर दिया उस रियल इस्टेट कंपनी को। दोस्तों, बेंगलुरु की एक महिला को इंटरनेट के ऊपर काफ़ी खरी खोड़ी सुनने को मिल रही है क्योंकि वो स्विगी को कंप्लेंट कर रही है कि ये कर्नाटका है, कोई पाकिस्तान नहीं है। यहाँ पर कन्नड़ा बोलने वाले डिलीवरी गाय भेजो, क्योंकि जिनको आपने भेजा है वो हिंदी बोल रहा है, ना इंग्लिश बोल पा रहा, ना कन्नड़ा बोल पा रहा, उससे मैं कैसे बात करूँ। अरे तुम्हें बात करने की क्या ज़रूरत है, अपना एड्रेस डालो करेक्ट फॉर्म में, उसके बाद में वो डिलीवरी करके जाएगा वहाँ से। क्या बातचीत करनी है उसके साथ में। इंडिया के अंदर हर सौ किलोमीटर के बाद में लैंग्वेज चेंज हो जाती है, खाना चेंज हो जाता है, कई बार तो पहनने का स्टाइल भी चेंज हो जाता है कपड़े। अगर आप राजस्थान की तरफ निकल गए या कहीं और साउथ इंडिया की तरफ निकल गए तो भैया चेंज हो जाता है, पहनावा भी चेंज हो जाता है कई जगह। लेकिन ये महिला पता नहीं क्या चीज़ अपने दिमाग में लेके पैदा हुई है, हमारे स्टेट के अंदर सिर्फ यही लैंग्वेज होनी चाहिए। भाई ये कॉन्स्टिट्यूशन से बड़ी हो गई, तो इस तरीके की बातें सुनने को मिल रही हैं इस महिला को। भाई लैंग्वेज एक मीडियम है अपने थॉट्स कन्वे करने का। ये महिला ऐसी है कि शायद ये गूंगे को भी कह दे कि ना तू हिंदी बोल पा रहा है, ना तू इंग्लिश बोल पा रहा है, ना तू कन्नड़ा बोल पा रहा है, तू लायक ही नहीं है, तू इस दुनिया से ही चला जा। सो इंटरनेट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा मतलब गुस्सा है और बहुत सी बातें सुनाई गई हैं, जहाँ पे मैंने कुछ बातें तो आपको बता दी। एक बात और कही किसी ने कि वो डिलीवरी गाय किसी और स्टेट से आपके स्टेट के अंदर शायद अपनी ज़िंदगी संवारने के लिए आया, लेकिन आप इस तरीके की हेट्रेड वाली बातें करोगे तो शायद ही कोई स्टार्टअप कंपनी उस स्टेट के अंदर आए जहाँ पर सिर्फ यही कहें कि भैया इसी लैंग्वेज वाले लोग चाहिए हमें। और फिर हम कहते हैं कि क्यों इंडियंस को मतलब इस तरीके से ट्रीट किया जा रहा है बाहरी कंट्री के अंदर, जहाँ पर लैंग्वेज को लेके ये लेके मतलब इस तरीके की बातें की जाती है, जबकि हम ही लोग अपनी ही कंट्री के अंदर ये कर रहे हैं।